So friends, Akshay Kumar इन दिनों अपनी upcoming film बड़े मिया चोटी मिया को लेकर सुर्ख्यों में है बड़े मिया चोटी मिया के बाद एक्टर अपनी आने वाली film Sky Force को लेकर चर्चा में है Film को लेकर जबरदस्त बजबना हुआ है Sky Force एक Action Thriller film होगी IMDB की report के मताबिक Akshay Kumar की film Sky Force में अक्षे कुमार येर फोर्स आपिसर की भूमिकानी भहेंगे फिल्म की कहानी भारतिय वायु सेना की मिशन पर आधारी थोगी फिल्म की कहानी का खुलासा हो चुका है चलिए जानते हैं फिल्म की कहानी इपोट के मुताबिक फिलिम की कहानी भारत और पाकिस्तान के बीच हुए हवाई उद्ध पर आधारी थे भारत ने पाकिस्तान पर येर श्ट्राइक की थी भारत ने पाकिस्तान के सरगोदा येर बेस पर हमला कर दिया यह फिलिम 1965 पर आधारी थे पाकिस्तान ने पठान को टामतपूर और हलवारा पर हमला किया था इसके जवाब में भारतिय वायु सेना ने सरगोदा पर हमला कर जवाब दिया उन दिनों सरगोदा येर बेस को एशिया के सबसे मजबूत येर बेस में से एक माना जाता था बावजूद भारतिय वायु सेना के पाइलोटों ने सरगोधा येर बेस पर हमला कर संपतिक को बाहरी नुकसान पहुचाया इसपोर्ट में ये भी कहा गया है कि यह एक मात्र मोका है वायु सेना के किसी लड़ाको बिमान को मरोनो परांत महाविर चकरह से सम्मानित किया गया इस फिल्म में अक्षे कुमार के साथ वीर पहाड या इमरत कौर और साराली खान मुक्य भुमिका में नज़र आने वाले है अलाकि मेकर्स ने अभी तक अक्षे कुमार के आलावा किसी और एक्टर का नाम ओफिशल नहीं किया है वैसे दोस्तों आप कितने एक सैटेड़े अक्षे कुमार की फिल्म स्काइफोर्स के लिए कमेंट करके जरूर बताना बाकी और ऐसे ही फिल्मों से रिलेडेड मज़ेदार अपडेट्स के लिए हमरे चैनल को सब्सक्राइब करें